नमस्तार दोस्ता आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल डी गार्डन में तो दोस्तो इंतजार की घढ़िया खतम हो चुके हैं कल से उत्तर भारत, मद्या भारत और पूर्वी भारत में मोसम बतल जाएगा और बारिष की कैतिविद्या बढ़नी शुरू हो जाएगे और 31 जुलाई आते आते देश के पाड़ियों और मैदानी राज्यों के तो कई राकों में भारी भारिष होने की संभावने बन जाएगी जा दोस्तो जम्मो कस्मीर, हिमाचल परदेश, उत्राकंड, उत्री राजस अगले 24 से 48 गंटों के दौरण हलकी मद्द में कुछ भागों में तेज भारिष होने की संभावने बन जाएगी तो आई ये जा लेते हैं पूरी जानकारी, तो दोस्तो कल से मैदानी राज्यों में दोनों तरफ की नमेदार आवाई, यानि कि अरब सागर से भी और बंगा बंगाल की कारिच शे भी देश के मैदानी राज्यों में बादलों के आवाज आई बढ़ जाएगे और मोसम बदल जाएगा और मैदाह राज्यों के तरायवाले छेतरों में कल से हलकी मददम है कुछ भागों में तेज भारिष ओने इक समावने बन जाएगे, वैसे तो दोनों तरफ की नमीदार हाए देश के मैदानी राजों में मोश्य और बढ़ाना शुरू कर देगी जिससे मैदानी राजों के काफी बागों में कल से बादलो की आवाज आए बढ़ जाए और बारिस होने की संभावने बन जाएगी जिए दोस्तों इस समय दो वैटर सिस्ट एक सर्कुलेशन दिखाई दे रहा है जो कि पिछले 24 गंटों के दोरान गुजरात के उत्री पूर्वी भागों पर एक लोग प्रेसर सिस्टम के तोर पर बनावा था जिसके बार में मैंने आपको कल की वीडियो में बता था कि गुजरात के उत्री पूर्वी भागों के सा साथ राजस्तान के दक्षनी भागों में भारी भारिश देने के बाद में या सिस्टम दे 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 अरब सागर के ओर बढ़ जाएगा जो कि इस समय गुजरात के पश्चिमी भागों पर एक सर्कुलेशन के तोर पर दिखाई दे रहा है और दोस्तों इसी सर्कुलेशन की व सागर में थोड़ा आगे की ओर बढ़ेगा तो इस समय जो नमीदार हुआ है पाढ़ी राज्यों पर पहुंच रहे हैं यह भी थोड़ा नीचे की ओर आजाएगी यानि कि मैदानी राज्यों पर आना शुरू हो जाएगी जिससे अगले 24 गंटों के दुरान से मैदानी रा से वैदर सिस्टम या सर्कूलेशन गुजरात से थोड़ा ओर ज्यादा दूर होता चला जाएगा तो इस नमीदार हुआ है थोड़ी बैतानी राज्यों कि ओर बढ़ना शुरू जाएगे और उस समय तक यानि का अगले 24 से 48 गंटों के दुरान तक बंगाल की खाड़ी में बनने वाला लो प्रेसर सिस्टम भी थोड़ा सा ऊपर क्यों राज जाएगा जिस से 31 जुलाई से उत्री राजस्थान, पंजाब, हरियाना, एंशिया, डिल्ली, पश्चिमी उतरप्रडेश, जमु कस्मीर, हिमाचल परडेश, उतराखंड के ज्यादातर भागों में भारी 24 गंटों के दोरान से मैदानी राज्यों के काफी भागों में बादलों के आवाई जाए के साथ में हलकी बारिश की कहत्विजा सुरू हो जाएगी, हाला कि पंजाब, हरियाना, उतर परडेश के तराई वाले छेतरों में अगले 24 गंटों के दोरान से हिलकी मद्दा में कुछ भागों में तेज भारी-बारी सोनिक संभावने बिनेगी मैदानी राज्यों की बात करें तो पंजाब, हर्याना, एंसिया, दिली और पशीम उतरप्रदेश, पूर्वी उतरप्रदेश के ज्यादतर भागों में कल से बादलों की आवाज आई बढ़नी शुरू हो जा आजावी के साथ में हलकी मज़न में एकादुकास्तन पर तेज बहुचारे किर सकते हैं, उतरप्रदेश की बात करें, वैसे तो उतरप्रदेश के पश्चिम उतरप्रदेश से लगागर के पूर्वी उतरप्रदेश के भी ज्यादातर भागों में अगले 24 गंटों के दोर पीली बीत, साजापूर, लकीमपूर, खीरी, बहराई, शराबस्ती, बलरांपूर, सिदातनगर, माराजगन, कुशी नगर, देवरिया, बल्या, गोरखपूर, गोंडा, बस्ती इन सभी जिलों के ज़्यादे तर भागों में, हलकी मज़न में कुछ भागों में, तेज बा बांदा, सुल्तानपूर, आजमगड, आयोज्जा, अमबेड करनगर, रायबरेली, अमिठी, लखनो, बारपंकी, गोंडा, गोरखपूर, बस्ती इन सभी जिलों के ज़्यादे तर भागों में, हलकी बारिष सोने के साथ साथ कुछ भागों में, हलकी मध्या बारिष की के सिवान, सारण, सिवार, सीतामडी, मुझफरपूर, ओरशी के साथ में, बकसर, भोजपूर, अरवल, जहनाबाद, ओरंगाबाद, रोतास, कैमूर, गया, नवादा, नालंदा, सेखपूरा, लखी सराय, जुमाई, इन जिलों के कुछ भागों में, हलकी मत्या बारिष हो सक भी कम रहेंगी, लेकिन 36 गड़गे जो उत्री पश्चिमी भाग हैं, कवर्दा, मुगेली, बिलासपूर, कोर्बा, कोरिया, सोरजपूर, बलरामपूर, सर्गुजा, जस्पूर, रायगाड, इन जिलों के जादतर भागों में, हलकी मद्या में, कुछ भागों में, तेज बैतूल, हर्दा, बुरानपूर, खंडवा, देवास, भोपाल, विदीसा, सायापूर, नीमच, मत्सो, रतलाम, उज्जैन, इंदोर, इन जिलों के काफी भागों में, हलकी मद्या में, कुछ भागों में, तेजबारी सुनिक समावने बनेंगी, पूर्वी, राजस्थान क के भी जो दक्षनी पूर भी भाग है, मद्या पूर भी भाग है, लोर, सिरोई, उदैपूर, परताबगट, डूंगरपूर, बासवाड़ा, रासमत, पाली, भीलवाड़ा, बुंदी, कोटा, बारन, जहालवाड, अजमे, टोक, इन जिलों के काफी भागों में, हलकी मद् बाटफड़ा, विदर्व और तेलंगाना के भी काफी भागों में, हलकी बाइरिस होने के साथ साथ, इका दुकास्तानों पर, हलकी से मद्या बाइरिस होने के समावने बिरेंगी, तो दोस्तों ये थी आज की बहुत हम जानकारी, एक नई जानकारी के साथ भी बिलता है, अप्तेकिलिस होने में, हुआ करने के लिए बिलता है, तो इस जो आज की बाइरिस होने के साथ साथ.